Good morning children, आज मैं आपको पार्ट पांच दो कव्वे पढ़ाऊंगे, इस पार्ट के मध्यम से मैं कुछ बातों की जानकरी देना चाहूंगे, सभी मनिश्य एक दूसरे से आगे बढ़ना चाहते हैं, आप भी चाहते होंगे, हमें अपने गुर्णों से आगे बढ़ना चाहिए, इस पार्ट को पढ़े और समझे कौन सा रास्ता सही है, धोका देना या सच्चाई से आगे बढ़ना, क्यूंकि धोका देने वाला कभी सफल नहीं होता, आईए पार्ट पढ़ें, एक पेड़ पर दो कववे रहते थे, दोनों बहुत अच्छे मित्र थे, वे साथ खाते, पीते, साथ ही उड़ते और एक साथ ही गूमते भी थे, पर दोनों एक ही बात पर जगड़ा करते थे, एक कहता मैं बलवानूं, तो दूसरा कहता नहीं मैं बलवानूं, बस इसी बात पर दोनों जगड़ने लगते, एक दिन दोनों ने इस जगड़े को खतम करने का निश्चय किया, उन्होंने तै किया कि दोनों नमक की एक एक थैली उठा कर उड़ेंगे, जो अधिक उपर उड़ सकेगा, वही बलवान माना जाएगा, यहाँ आप पैंसिल से माक कर लें, आज हमने यहीं तक रिडिंग कर कल हम आगे रिडिंग करेंगे, धन्यवाद